नमस्कार, मैं Geetanjali Verma, assistant professor drawing and painting S M M government girls college Bhilwara. आज के इस वीडियो में हम जे एम विलियम टर्नर से संबंधित अध्ययन को जारी करेंगे, जिसका एक पार्ट हम पिछले वीडियो में बना चुके हैं। अब तक हमने देखा कि विलियम टर्नर ने अपने जीवन में किस तरह से संघर्ष करते हुए अपनी शैली को स्थापित करने का प्रयास किया। 1828 में इटली आए और 1835 से 1835 1840 में वेनिस की यात्रा की। इस समय के चित्रों में उनके वेनिस के प्रभाव में प्रकाश का बड़ा ही अनोखा प्रभाव रहा। इस समय तक जनता की रुचि उनके ओर से हट चुकी थी, किंतु सहसा ही रस्किन ने उनका पक्ष लेते हुए रस, रस्किन, जॉन रस्किन, उन्होंने उनका पक्ष लेते हुए उनके चित्रों को प्रमोट किया। 1843 में रस्किन ने आधुनिक चित्रकार नामक पुस्तक लिखी और उसमें सत्यम शिवम सुंदरम की स्थापना के कारण टर्नर के दृश्य चित्रों को प्राचीन आचार्यों की कला से श्रेष्ठ बताया। टर्नर ने लगभग 300 तैल रंग चित्र तथा 20,000 रेखा चित्र एवं जल रंगों में निर्मित चित्र राष्ट्र की सेवा में समर्पित कर दिए। टर्नर का समुद्री अध्ययन बेहद अच्छा था। उन्होंने अपनी कला में प्रकाश का प्रयोग विकसित किया। उनके श्रेष्ठ चित्र वे हैं जिनमें प्रकाश तथा धरातलीय प्रभाव के समन्वय से महाप्रलय के दृश्य के चित्र उत्पन्न किए गए हैं। प्रकृति की भयावहता को उन्होंने बड़े साहस के साथ स्वयं अनुभव किया है। रस्किन के अनुसार टर्नर में लगन, ईमानदारी, उदारता, दयालुता एवं दृढ़ता आदि गुण थे, जिसके कारण वे अपनी शैली के निर्माण में सफल हुए। उनका जलरंग में किया गया आरंभिक कार्य पीछे के तैल चित्रों से बहुत अच्छा बन पड़ा है। टर्नर के उत्कृष्ट चित्रों में द स्लेव शिप को लिया जा सकता है। ट्रेन, स्टीम एंड स्पीड नामक चित्र भी, जो कि प्रथम रेलगाड़ी का चित्र है, बहुत सुंदर है, जो कि उन्नति का द्योतक है। इसी चित्र से प्रेरित होकर माने ने 1874 में रेलगाड़ी का दृश्य बनाया था। टर्नर ने दृश्य चित्रों के इस प्रकार, दृश्य चित्रों को इस प्रकार चित्रित किया है कि वे मात्र दृश्य चित्र न लगकर प्रकृति की काव्यात्मक प्रस्तुति लगते हैं। इसी मौलिकता के कारण टर्नर का कला के क्षेत्र में नितांत सुरक्षित और मौलिक स्थान है। वैसे टर्नर प्रकृति की भयानकता की मुद्राओं से अधिक प्रभावित थे और यह उनके चित्रों में बखूबी देखा जा सकता है। 1839 ईस्वी में बर्निंग ऑफ में हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट, जो कि भीषण अग्नि की लपटों में स्वाहा हो गया था 16 अक्टूबर 1834 में।
16 अक्टूबर 1834 में हाउस ऑफ़ पार्लियामेंट भीषण अग्नि की लपटों में स्वाहा हो गया था। टर्नर को इस घटना से विषय प्राप्त हुआ और उनकी महत्वपूर्ण कृतियों में पार्लियामेंट के ऊपरी भाग में आग लगी दिखाई गई है और नदी में जो परछाई दिखाई देती है, उसे उन्होंने बड़े ही कलात्मक वातावरण के साथ रचित कर बनाया है। आज तक मास्टर आर्टिस्ट के मध्य टर्नर की, टर्नर ही एकमात्र ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने साहस के साथ सूर्य और उसकी धूप दोनों के प्रकाश के को निसंकोच और स्वाभाविकता के साथ उतारा है। सनसेट, सनराइज़ को जैसा उन्होंने देखा वैसा ही उतारने का प्रयास किया और उसी सुंदरता के साथ उन्होंने उसे कैनवास पर बनाने का प्रयास किया। टर्नर अठारहवीं सदी के मध्य में हटकर चित्रण करने वाले उन कलाकारों में से एक थे जिन्होंने कला को रूढ़िगत परंपराओं से मुक्त किया। हम कला कला इतिहास में देखते हैं कि दृश्य चित्रों का पहले स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता था, किंतु कलाकार टर्नर ने कलाकारों के सम्मुख इस तरह एक नवीन प्रस्तुति की थी। और इस तरह हम टर्नर के जीवन और उनके कृतित्व को जान पाए। उनकी प्रमुख कृतियों में रेन स्टीम एंड स्पीड देख सकते हैं, जिसमें वातावरण के बहुत सुंदर प्रभाव को दिखाया गया है और इसके बारे में हम पहले भी बता चुके हैं। यह चित्र प्रथम जो ट्रेन थी, पहली जो रेलगाड़ी थी, उसको दर्शाते हुए उन्नति को प्रतीक रूप में दर्शा रही है। फिशरमैन एट सी, जिसमें मछुआरों को समुद्र के भीतर भीतर अर्थात लहरों में मच्छी, मछलियाँ पकड़ते हुए दर्शाया है और रात का जो दृश्य है वह उसमें उकेरा गया है। ये दोनों चित्र जो फ़ेमस थे टर्नर के, the burning of houses of parliament 1835 में बने थे, जो कि 1834 में जो पार्लियामेंट हाउस में आग लगी थी, उस दृश्य का रिफ्लेक्शन जो नदी में दिखाई दे रहा था उससे प्रभावित होकर के बनाया गया। और यहाँ जो विभीषिका को भीषण स्वरूप दिखाते हुए उसके सौंदर्य को इस चित्र में देखा जा सकता है। यहाँ विरोधाभास हम कह सकते हैं कि किसी विभीषिका में भी सौंदर्य कैसे ढूंढा जा सकता है। अन्य लैंडस्केप्स जो उनके कृतित्व में शामिल हैं।
जहाज़ के चित्र, शिपरैक, जहाज़ के टूटने के जो तूफ़ान में फंसा हुआ और यह जो भयावहता है प्रकृति की, टर्नर ने खुद महसूस करके ही बनाई है। और इन सब के ऑब्जर्वेशन के लिए वो वहाँ जाते थे जहाँ इस तरह की स्थितियाँ उत्पन्न होती थी और उन्हें वो खुद स्वयं अनुभव करके फिर उसे पेंट किया करते थे। यहाँ कलर्स का बहुत सुंदर कंपोजिशन है, light and colours. Norham Castle बहुत फ्यूज्ड कलर्स के साथ, फ्यूज इम्पैक्ट के साथ सनराइज़ दिखाया है। The slave ship, ये भी एक उनका प्रसिद्ध चित्र है। पीस बरियल एट सी, यह भी उनके प्रसिद्धतम चित्रों में से एक है। यहाँ हम टर्नर का अध्ययन, जो कि लैंडस्केप पेंटर थे, समाप्त करते हैं। धन्यवाद।